कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। प्यारे, आज फिर हाजिर है एक नई क्लास के साथ और आज की क्लास में हम जानेंगे कि 18 तारीख को जो CTET का पेपर 18 जनवरी को हुआ था उसमें किस प्रकार के मैथ के क्वेश्चन आए थे। दोस्तों, आज ये भी आपको पता चलेगा कि पिछले प्रैक्टिस सेट में जो मैंने आपको बताया था वही हुबहू क्वेश्चन भी आए थे आपके एग्जाम में। इन क्वेश्चनों को हम सॉल्व करेंगे दोस्तों। यह वीडियो आपको पसंद आ रही होगा अपने दोस्तों तक इसे पहुंचाइएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा ताकि इस वीडियो का अधिक से अधिक लोग लाभ पहुंचा सकें। आइए तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास का ये रहा आपका पहला क्वेश्चन जिसमें लिखा है मिलान चिन्ह, टैली चिन्ह का प्रयोग करके नौ संख्या बनाइए। प्यारे, मैं आपको बताऊं कि टैली चिन्ह का प्रयोग करके कैसे नौ संख्या आप बनाएंगे। तो टैली चिन्ह में मैं बताऊं कि एक को टैली चिन्ह में एक ऐसे लिखा जाता है, दो को हम टैली चिन्ह में दो लाइन से दिखाते हैं, तीन को अगर टैली चिन्ह में दिखा तो तीन लाइन फेंकते हैं। तो क्या चार को टैली चिन्ह में हम चार लाइन खींचेंगे? जी बिल्कुल चार लाइन से ही दिखाएंगे। लेकिन लेकिन पाँच को टैली चिन्ह में कैसे दिखाएंगे? तो पाँच को टैली चिन्ह में प्यारे चार लाइन तो होगी, तो ये होगा चार, और इसको हम ऐसे नीचे से ऊपर की तरफ अगर काट देंगे तो ये हो जाएगा क्या, पाँच। अगर मान लो टैली चिन्ह में हमको छः लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे? पाँच पहले बनाएंगे, एक दो तीन चार, ऐसे काटा पाँच और इसके आगे एक क्या हो जाएगा, छः। पूरी बात आपको समझ में आ रही होगी। अगर ये छः आपको समझ में आ रहा है प्यारे, तो मैं आपको बताऊं मैं आपको बताऊं कि आपको ये भी समझ में आएगा कि हम सात टैली चिन्ह में कैसे लिखेंगे। तो आज एक दो तीन चार और ये हो गया पाँच, ये छः और ये सात। तो अगर हमें नौ लिखने के लिए टैली चिन्ह में दे देगा तो कैसे लिखेंगे? पहले पाँच बनाएंगे, दो तीन चार, अरे पाँच और छः सात आठ नौ। क्लियर है? टैली चिन्ह में यदि नौ आपका आ जाए तो कैसे लिखेंगे? ऐसे ही लिखेंगे। ये बात आपको क्लियर समझ में आ रही होगी। तो आपको अब पता जाके चला कि नौ को अगर हमको टैली चिन्ह में लिखना हो तो हम नौ को टैली चिन्ह में कैसे लिख पाएंगे? ऐसे लिख पाएंगे कि नाइन को टैली चिन्ह में पहले पाँच बनाएंगे और इसके बाद चार और लिखेंगे तो पूरा हो जाएगा नौ टैली चिन्ह में। तो टैली चिन्ह आप समझ पाए होंगे कि पाँच को टैली चिन्ह में चार तक तो सीधे गिनती होती है, पाँच की गिनती ऐसे होती है, छः ऐसे है, सेम इसी प्रकार से आप आगे बढ़ते जाएंगे। अगर टैली चिन्ह में मान लीजिए आपको दस लिखने के लिए कहेगा तो सिंपल सी बात है, एक दो तीन चार ये होगा पाँच, फिर एक दो तीन चार ये होगा पाँच, तो पाँच पाँच दस। क्लियर है? तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन समझते हैं प्यारे।
यहाँ पे क्वेश्चन आप देख रहे हैं 520 लीटर है। ध्यान दीजिएगा प्यारे, क्वेश्चन को प्यार से समझिएगा कि 520 लीटर दूध को स्कूल के सभी छात्रों को समान रूप से वितरित करना है। समान रूप से वितरित किया गया किया गया। प्रत्येक छात्र को एक बटे चार लीटर दूध प्राप्त हुआ, छात्रों की संख्या। ठीक है, आइए थोड़ा सा इस बात को समझते हैं। ये कह रहा है, ये जो प्रश्न है आपसे कह रहा है कि स्कूल में आप क्या मानेंगे, क्लियर है। स्कूल में यदि आपके एक्स छात्र हों, कितने छात्र हो प्यारे, और प्रत्येक छात्र को एक बटे चार लीटर दूध दिया गया, ठीक है, तो कुल दूध हो जाएगा कितना, 520, क्योंकि 520 ही तो दिया क्वेश्चन में, क्या दिया है 520। अगर हमने छात्रों की संख्या को क्या मान लें, यक्स मान लें, और प्रत्येक छात्र को यदि एक, एक बटा चार लीटर दूध दिया गया तो पूरे छात्रों की संख्या में इसका गुणा कर दें। अगर हम गुणा कर दें, जैसे आपके स्कूल में मान लीजिए 10 छात्र हैं और प्रत्येक छात्र को आपने कितना 1 लीटर दूध या 2 लीटर दूध दिया तो, तो टोटल कितना दे देंगे आप, 20 लीटर दूध। क्लियर है। वही बात है, अगर आपकी स्कूल में यक्ष छात्र हैं और प्रत्येक को एक बटा चार लीटर दिया तो एक बटे चार का इसमें गुणा कर दें और टोटल दूध कितना है ये तो आपको दिया ही है, तो एक बटे चार में चार इधर नीचे उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा आपका 520 मल्टीप्लाई चार, अगर चार का आप गुणा करेंगे तो चार शून्य शून्य, चार दूना के आठ और चार पच्चीस बीस, तो आप देख पाएंगे कि उस स्कूल में टोटल जो छात्र थे कितने थे, 2080। बहुत अच्छे से मुझे लग रहा है कि ये बात आप प्यारे समझ पाए होंगे कि उस स्कूल में कुल कितने छात्र थे। संख्या में पहला अंक दूसरे अंक का, अब पहले दूसरे अंक कैसे होगा प्यारे, इधर से देखेंगे, इधर जो होगा आपका पहला अंक ये हो जाएगा आपका, इधर दूसरा अंक फिर हो जाएगा, फिर आपका तीसरा अंक होगा, फिर आपका क्या होगा चौथा या अंतिम अंक समझेंगे। ठीक है, क्लियर है। तो कह रहा है कि चार अंकों की एक संख्या में पहला अंक दूसरे अंक का एक तिहाई है। विकल्प से इस सवाल को लगाएं तो बहुत जल्दी आ जाएगा आपका। जो कह रहा है कि चार अंकों की संख्या में पहला अंक दूसरे अंक का एक तिहाई है। ठीक है, अब देखिए ये पहला अंक है दो ना, पहला अंक क्या है यहाँ पे दो है, दूसरा छः, अगर छः का हम एक तिहाई कर दें तो क्या आ जाएगा, तीन दूना के चार, तो ठीक है ये तो हो सकता है अभी। और चार का एक तिहाई कर दे, दूसरे का एक तिहाई, दूसरे का एक तिहाई करे, चार का एक तिहाई प्यारे तो चार बटे तीन आएगा, जबकि पहला क्या है एक है, तो ये तो नहीं हो सकता। आगे आते हैं, दूसरे का एक तिहाई, तो दूसरा अंक यहाँ पे तीन है, अगर तीन का हम एक तिहाई कर दें तो क्या आ जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा, एक आ जाएगा, तो ठीक है ये भी चलेगा। लेकिन यहाँ पर दूसरा दो दिया, इसका एक तिहाई करेंगे तो ये नहीं आएगा, मतलब दूसरा गलत हो गया आपका, चौथा गलत हो गया आपका, और पहला और तीसरे में से कोई आंसर आपका राइट होगा। ये बात आप अब क्लियर कर पाए होंगे। तो आइए थोड़ा सा और इसको स्पष्ट करते हैं, इसको समझने की कोशिश करिएगा प्यारे, ठीक है। इसको एक बार और क्लियर करते हैं। तो आपको अब तक पता चला कि पहला गलत है, आपको पता चल गया कि आपका कौन सा गलत है, सॉरी। तो आइए इसको फिर से एक बार देखते हैं। अब आपको पता चल गया कि दूसरा आपका गलत है और आपका क्या चौथा गलत है, ठीक है। हमारा आंसर क्या होगा, या तो पहला राइट होगा या तो तीसरा राइट होगा। आइए दूसरी कंडीशन अपनाते हैं, और तीसरा अंक पहले दूसरे अंक का योग है। अब जो ये तीसरा अंक है इसका, ये जो तीसरा अंक है इसका, इन दोनों का योग है, तो इन दोनों का योग तो है ये छः दो आठ तीन एक चार, ये भी सेटिस्फाई कर गया। अंतिम अंक दूसरे अंक का, तो दूसरा अंक आपका कौन है इसमें छः और इसमें क्या है तीन। अंतिम अंक क्या है इसमें दो, इसमें क्या है नौ। तो कह रहा है कि अंतिम अंक, अंतिम अंक दूसरे अंक का तीन गुना है, तो छः का तीन गुना बारह तो हो नहीं सकता, तीन का तीन गुना नौ, इसका मतलब हमारा विकल्प कौन सा हो जाएगा, सी राइट हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चनों को दोस्त डायरेक्ट विकल्प में चले जाते हैं, आंसर अपने आप आ जाते हैं, बहुत मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब इनको आप लगाएंगे तो टाइम बहुत ज़्यादा जाएगा, विकल्प है इसलिए विकल्प में जाइए और अंक की बात किया, संख्या पूछ रहा है तो संख्या ही तो विकल्प में दिया गया है, और जो भी कंडीशन कह रहा है उसको यहाँ पे करिए तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा दोस्तों, जो कि आपका तेरह चार नौ है, एक हज़ार तीन सौ उनचास। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। कह रहा है कि एक केजी बेसन में पच्चीस लड्डू बनते हैं। एक केजी बेसन आप अगर होगा तो पच्चीस लड्डू बनेंगे, क्लियर। रेखा लड्डुओं को चार डिब्बे खरीदना चाहती है, एक डिब्बे में केवल बीस लड्डू हैं, चार डिब्बों का भार कितना होगा। ओके, तो चलिए भैया, एक आपके डिब्बे में बीस लड्डू आते हैं, वो चार डिब्बा बनाना चाहती है तो बीस चौक को अस्सी, बीस चौक को अस्सी, ये तो बात क्लियर है ना कि बीस चौक को क्या हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। चलिए, तो अस्सी लड्डू हैं। अब वो कह रहा है कि एक केजी पच्चीस लड्डू का अगर बेसन बनेगा एक केजी में, ठीक है, एक केजी अगर बनेगा तो उसमें कितने, पच्चीस आ रहे हैं, ठीक है, एक केजी अगर होगा तो पच्चीस, तो भैया ये बताइए, यहाँ पे मेरे पास 80 है, ये 25 की बात कर रहा है, 25 में 1 केजी है, तो 25 से जितना भाग बार 80 में भाग जाएगा वही हमारा केजी होगा। तो 25 तिया पचहत्तर, तो ये बताइए 3 केजी तो क्लियर क्लियर हुआ ना, तो ये तो आंसर होगा नहीं, 2 केजी बोल रहा है, ये नहीं होगा 2 केजी। अब इन्हीं दोनों में कोई आंसर है। तो मैं फिर से इसको आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये आप समझ गए होंगे कि मुझे 80 में 25 से क्या करना है, भाग देना है। तो थोड़ा सा मैं फिर से भाग देता हूँ कि यहाँ पे यहाँ पे थोड़ा सा जगह कम है प्यारे, तो आगे थोड़ा सा मैं निकल के ये भाग आपको देने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पे थोड़ी जगह मुझे मिल गई। तो 25 तिया पचहत्तर तीन बार गया, ओके, कितना बच जाएगा 5, और यहाँ पे कितना बचेगा 25, क्लियर है। तो ये तो 3 पूरा हो गया, पाँच पच्चीस पच्चीस, एक बटा पाँच, तो 3 हो गया, और एक बटा पाँच के जी कितना, एक बटा पाँच के जी, तीन के जी पूरा। देखो आप यहाँ पे इस बात को यहाँ पे समझो, तीन के जी पूरा हो गया, तीन के जी पूरा, ठीक है भैया तीन के जी, और एक बटा पाँच के जी है, ये भी के जी है। के जी को अगर ग्राम में बदलेंगे तो एक हज़ार से गुणा करना होगा, एक हज़ार से गुणा कर दिया, पाँच से भाग देंगे तो पाँच दूना के दस होता है, और दस अगर यहाँ पे हो गया तो क्या आ जाएगा दो सौ। बात समझ पा रहे होंगे, दो सौ हो गया। तो ये तीन के जी पूरा और दो सौ ए मतलब कितना हो जाएगा, तीन के जी दो सौ ग्राम। विकल्प नंबर आपका बी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा प्यारे। बहुत आराम से आप समझ पाए होंगे कि विकल्प हमारा बी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। क्यों राइट हो जा रहा है ये भी बात आपको समझ में आई होगी, क्योंकि जो कि आप चार डिब्बे की बात करा तो उसमें अस्सी आ गया, और अस्सी में हमने किससे भाग दे दिया, एक डिब्बे जो कि लड्डू बना रहा है पच्चीस लड्डू, तो एक के जी के बराबर हो रहा है, तो पच्चीस से भाग देंगे तो तीन के जी ये सीधा सीधा हो गया। यहाँ पे पाँच शेष बच गया था, तो पाँच बटा हमने क्या किया, तीन सही पाँच बटा हमने पच्चीस किया था, इसको काट लिया पाँच बार में एक बटा पाँच, तो एक बटे पाँच के जी को हमने ग्राम में बदला तो एक हज़ार से हम क्या कर दिए, गुणा कर दिए, तो ये आ गया पाँच दूना के दस, दो सौ ग्राम। तो आंसर हमारा हो गया विकल्प number B is the right. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लग रही है, बातें हमारी समझ में आ रही है, तो ज़रूर अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि हम आपके लिए और अच्छा काम कर पाएँ, हमको मोटिवेशन मिले आपके लिए अच्छे से अच्छा काम करने का। तो आइए अगला क्वेश्चन, बीना ने सिर पर लगने वाले कुल पचास लीटर तेल खरीदा। सिर पर लगाने वाला ना, सिर पर लगाने वाला हिमगंगे मान लीजिए, पचास लीटर तेल खरीदा। वह एक तेल अस्सी मिलीलीटर की बोतल में वह एक तेल अस्सी लीटर, अस्सी मिलीलीटर की बोतल में भरती है, कुल कितने बोतल भरेगी? अच्छा, ये तो पचास लीटर है ना, लीटर को मिलीलीटर में बदलने के लिए मैं आपको बता दूं कि एक एम एल बराबर, एक एम एल बराबर होता है एक हज़ार, सॉरी सॉरी ये गड़बड़ हमने बोल दिया कि यहाँ पे एक लीटर बराबर, सॉरी एक लीटर बराबर होता है एक हज़ार, क्या होता है एक हज़ार एम एल मिलीलीटर। तो अगर हम पचास लीटर को मिलीलीटर में बदलेंगे तो एक हज़ार से मल्टीप्लाई करना होगा। चलो भैया कर दिया, मिलीलीटर में ये बदल गया। और फिर अस्सी अस्सी का बनाना है तो अस्सी से भाग देते हैं कि इतना में कै ठो अस्सी अस्सी मिलीलीटर का डब्बा बनेगा, तो लो जीरो काट दिया। अगर आठ से मैं इसको काटूं, ध्यान दीजिएगा, तो आठ एक कम आठ, दो बचेगा, आठ दूना के सोलह, चार बचेगा, आठ पचे चालीस। अगर पाँच से गुणा कर लूँ तो पाँच पचे पच्चीस, पाँच दूना के दस, दो बारह, पाँच पचे पच्चीस, पाँच दूना के दस, दो बारह, पाँच एक कम पाँच एक कम पाँच और एक छः, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा छः सौ पच्चीस। कितने अस्सी मिलीलीटर के बोतल बनाएगा वो, तो अस्सी मिलीलीटर के वो टोटल बोतल बना देगा प्यारे छः सौ पच्चीस। विकल्प नंबर आपका जो है डी, ये आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। छः सौ पच्चीस डिब्बे बनाएगा प्यारे। बात क्लियर में आ गई होगी। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। वीडियो अच्छी लग रही है तो लोगों तक जरूर शेयर करिए प्यारे। अगला क्वेश्चन बहुत ही मस्त क्वेश्चन है, समझ लीजिए। अब बहुत ही अच्छा क्वेश्चन दिया, नया अंदाज है क्वेश्चन देने का कि अमन नाम के अक्षरों में कितने न्यून कोण बनेंगे। अमन में देखिए क्या है प्यारे, बड़ा थोड़ा सा मैं बना के दिखाता हूँ आपको। ए है, अमन में क्या है, ए है। तो मैं फिर से एक बार कोशिश करता हूँ दोबारा बनाने का कि अमन में जो दिया गया है तो पहले ए आप बनाएं। ऐसे अगर ए बनाते हैं तो यहाँ पे एक न्यून कोण बनेगा, एक न्यून कोण यहाँ पे, एक न्यून कोण यहाँ पे, तो कितने न्यून कोण बने, दो। कै ठो ये है, एक ये है, दो ये है, तो तीन ठो इसमें भी बनेंगे, तो तीन तीन तो छः आपको क्लियर हो गए। अब यम है, यम को जरा देखते हैं। यम में देखो प्यारे, यम में देखो ये एक न्यून कोण है, एक न्यून कोण ये है और ये भी न्यून कोण बनेगा, ऐसे करके है, ये भी एक न्यून कोण बनेगा। इसका मतलब तीन ठो यहाँ पर भी हो गए। अब बच गया यन, यन को देखते हैं तो यन में एक ठो यहाँ पे न्यून कोण, एक ठो यहाँ पे न्यून कोण, तो तीन तीन छः तिरी के नौ और दो ठो यहाँ पे, नौ दो क्या होता है ग्यारह। इसका मतलब टोटल कितने न्यून कोण बनेंगे अमन में, ग्यारह न्यून कोण। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ऐसा क्वेश्चन आपके पेपर में लगातार आगे भी आएंगे यदि ये आ गया है इस पेपर में तो दोस्तों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को फिर समझते हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन दोस्तों, इसमें हम समझने की कोशिश करेंगे कि निम्नलिखित में निम्नलिखित कथनों में कौन सा, यहाँ पे आ, कुछ मिस्टेक हो गया है, कौन सा पूर्ण, यहाँ पे है पूर्ण, ठीक है, कौन सा पूर्ण, ठीक है, पूर्ण संख्याओं के लिए सत्य नहीं है प्यारे। क्लियर है? पूर्ण संख्याओं का मतलब क्या समझते हैं? जो जीरो से शुरू होता है। तो हम कोई दो पूर्ण संख्या लेके सबको जांच लेते हैं। मान लीजिए एक जीरो ले लेते हैं और एक क्या ले लेते हैं, पाँच ले लेते हैं। ओके, अगर हम जीरो और पाँच को जोड़े दोस्तों तो इनको क्रम को कह रहा है बदल दीजिए, आप पाँच जीरो करिए, कोई मान में प्रभाव पड़ेगा क्या? ये भी पाँच आएगा, ये भी पाँच आएगा। क्लियर है? ये बात क्लियर है आपका। आगे अगर हम जीरो में से पाँच को घटाएं प्यारे, देखो दूसरा कंडीशन, जीरो में से पाँच को घटाएंगे तो क्या आएगा, माइनस पाँच, ये आप भी जानते हैं। लेकिन पाँच में से जीरो को घटाएंगे तो क्या आएगा, पाँच। तो ये तो कंडीशन नहीं लग रही ना, ये माइनस पाँच आ रहा है, ये पाँच आ रहा है, तो ये तो कंडीशन गलत। और हमको गलत ही ढूंढना है तो ये कहीं आएगा, क्योंकि अगला जो है गुणा है, तो जीरो का यदि पाँच में आप गुणा करो तो जीरो ही आएगा, या पाँच का जीरो में गुणा करोगे प्यारे तो भी जीरो आएगा। और यहाँ पर तीन नंबर ले लेते हैं, मान लीजिए यहाँ पे एक नंबर और चार ले लिया, तो यहाँ पे कह रहा है कि ए और बी, अगर ए ए हो, ये बी हो, ये सी हो, ए और बी को जोड़ दो तो जीरो और पाँच पाँच, ये पाँच होगा, और इसमें चौथा जोड़ दें ये चार, तो क्या आएगा, नौ आएगा। क्लियर है? यहाँ पर ए को अलग कर दो, मतलब जीरो को आप अलग कर दो, प्लस यहाँ पे पाँच प्लस चार कर दो, तो भी तो पाँच चार नौ, नौ को जीरो में जोड़ेंगे तो क्या आएगा, नौ आएगा। मेरी बात आप समझ रहे हैं कि इसको भी चाहे जैसे जोड़ेंगे नौ, इसको भी चाहे जैसे जोड़ रहे हैं तो ये भी नौ आ रहा है, लेकिन कौन नहीं लागू हो रहा, बी वाला नहीं लागू हो रहा है। दोस्तों वैसे भी पूर्ण संख्याएं घटाने पर लागू नहीं होती, सेटिस्फाई नहीं करती हैं, इसलिए हम अब कह सकते हैं कि बी हमारा क्या होगा, क्वेश्चन के हिसाब से सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं प्यारे। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि अड़तीस, चौवन, साठ के लघुत्तम समापवर्तक और उधर जो दिखाई आपको नहीं दिया है वहाँ पे लिखा है और लघुत्तम समापवर्तक और उच्चतम, ये समापवर्त होना चाहिए, पहले तो यही गलत लिखा है, लघुत्तम समापवर्त उच्चतम उभयनिष्ठ गुणनखंड, ठीक है, मतलब एच सी एफ, इसको आप एच सी एफ समझिए और इसको आप क्या समझेंगे, एल सी एम, क्या समझेंगे, एल सी एम। क्लियर है ना? इसको एच सी एफ और इसको क्या समझेंगे आप, एल सी एम समझेंगे। तो अड़तीस, चौवन और साठ का एल सी एम निकालना है और एच सी एफ निकालना है, दोनों का अंतर करना है। क्लियर हो गई बात? तो आइए जरा, अगर इनके एल सी एम की बात करें तो मुझे अड़तीस का क्या करना होगा, फैक्टर करना होगा। तो अड़तीस का फैक्टर क्या होता है, दो गुणते उन्नीस। क्लियर है? चौवन का अगर फैक्टर करें प्यारे तो आप लिखेंगे कि दो तिहाई छः, क्लियर है, तिरी अट्ठारह तिया चौवन, ये भी क्लियर है। अगर साठ का आप फैक्टर करें तो क्या लिखेंगे, दो दूना के चार तिहाई बारह पच्चीस साठ। क्लियर है?
अब अगर इनका एलसीएम हम लिखे तो सब में सबसे ज़्यादा दो कहाँ है, यहीं पे मिलेगा ना, दो ठो दो, ये तो तीन है, ध्यान दीजिएगा। दो ठो दो का मतलब क्या होता है, चार, क्लियर, मल्टीप्लाई। सबसे ज़्यादा तीन तो यहीं पे मिलेंगे, तीन ठो तीन है, तीन ठो तीन का मतलब तीन तीन के नौ तीन सत्ताईस, ये भी क्लियर। चलते हैं आगे, चलते हैं आगे आपका, ठीक है। तो ये सत्ताईस हो गया और आगे आपको मिलेगा यहाँ पर पाँच और यहाँ पे क्या मिलेगा, मैं आपको बता दूं प्यारे, ये जो विकल्प आपका दिया गया था ना, ये विकल्प कोई भी विकल्प आपका राइट नहीं है, सारे विकल्प आपके गलत हैं। यहाँ पे इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। अब आप एक बात क्लियर हो गया कि इतना का यदि मल्टीप्लाई आप कर ले तो एलसीएम आ जाएगा। तो पाँच चौक को बीस हो गया, बीस, बीस का मतलब क्या होता है दो, ये बीस है ना, बीस का मतलब दो, सत्ताईस दूना के चौवन, पाँच सौ चालीस, और इसमें कितने का गुणा करना है, उन्नीस से गुणा करना है, ध्यान दीजिएगा। सारे विकल्प गलत है, पहले ही बता दे रहा हूँ। उन्नीस सोना यहाँ पे सुनना, उन्नीस चौक छिहत्तर को क्या होता है छः, हासिल हो जाएगा सात, क्लियर। और उन्नीस पचे पंचानवे और सात एक सौ दो, क्लियर है ना, एक सौ दो, तब दस हज़ार दो सौ साठ, दस हज़ार दो सौ साठ आपका क्या आ गया एलसीएम, दस हज़ार दो सौ साठ आपका क्या हो गया एलसीएम। अगर मैं एचसीएफ निकालूं तो सब में क्या कॉमन है, तो सब में एक दो आपका कॉमन केवल है, तो एचसीएफ कितना हो जाएगा दो। अब सोचिए, अब सोचिए मैं बता रहा हूं आपको कि दस हज़ार दो सौ साठ ये आपका क्या है एलसीएम, और इसमें से दो अगर आप निकाल दें तो आंसर आ जाएगा दस हज़ार दो सौ अंठावन, क्लियर। इसीलिए मैंने पहले बोला कि विकल्प आपके क्या दे दिए हैं यहाँ पे गलत दे दिए थे। आंसर आपका होगा दस हज़ार दो सौ अंठावन इज द राइट आंसर. अच्छा सा क्वेश्चन है, एलसीएम और एचसीएफ पर बार बार पिछले सालों में आते रहे हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं प्यारे। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। एक की मीटर, एक मीटर है, ठीक है, एक किलोमीटर का, तो एक किलोमीटर में कितना मीटर होते हैं, एक हज़ार, आप भी जानते हैं एक हज़ार मीटर का शतांश है, शतांश नहीं है भाई, ये हजारवां भाग है ना, ये नहीं हो सकता, गलत है, रंग। एक लाख बराबर, पहले एक लाख लिखें आप, तो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख। एक लाख बराबर है सौ हजार के, तो सौ हजार निकाल लें और हजार में तीन जीरो होते हैं तो सौ हजार हो जाएगा, ये राइट हो जाएगा। एक मिलीलीटर, तो एक मिलीलीटर एक लीटर, तो एक मिली हम लिख सकते हैं, और एक लीटर बोल रहा है तो एक लीटर में कितना मिलीलीटर होता है, एक हज़ार मिलीलीटर, सॉरी एक हज़ार मिलीलीटर, तीन ही सुनना है।
तो अब ये शतांश है जी, शतांश तो नहीं है, ये तो हजारवां भाग बोला जाएगा, तो ये भी गलत है। अगला एक करोड़, पहले एक करोड़ लिखिए आप, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़। तो कह रहा है सौ लाख की, तो सौ तो निकाल लीजिए इसमें से पहले, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, तो सौ लाख है, बिल्कुल ये भी राइट है। इसका मतलब दूसरा और चौथा आपका सही हो जाएगा प्यारे। दूसरा और चौथा किस विकल्प में दिया है? विकल्प नंबर डी में। विकल्प नंबर आप देख पाएंगे कि डी में आपका दिया हुआ है, आप देख पाएंगे विकल्प नंबर डी नहीं है, विकल्प number B is the right है दोस्तों। यहाँ पे कौन सा विकल्प राइट होगा? बी। बी में है दूसरा और चौथा, डी में नहीं, बी में है दूसरा और चौथा, तो बी विकल्प नंबर यहाँ पे राइट हो जाएगा प्यारे। थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, उसको देख लीजिएगा, बी राइट होगा, दूसरा और चौथा। इस प्रकार से आपने देख पाया कि आज जो जो आपके पेपर में क्वेश्चन आए हुए थे वो आ, कितने आसान थे, और अगर आपने ध्यान से पढ़ा होगा तो सारे क्वेश्चनों को बहुत आसानी से आप कर पा रहे होंगे दोस्तों। तो मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको समझ में आई होगी, अच्छी लगी तो लाइक करो प्यारे, बिल्कुल अपने दोस्तों तक इसे शेयर भी करिए, और ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब तो बिल्कुल ही कर लीजिएगा प्यारे। ओके, तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। जय हिंद दोस्तों।